मुझे सपोर्ट करने के लिए पारूल भानुशाली की चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिखरी बैल आइकन को औल प्रेस कर दीजिए वो भी बिलकुल फ्री में आज हम बहुत ही हेल्थी और नो बेक बार्स बनाएंगे जो की बनाना बहुत ही आसान है और गर के ही रखे हुए कुछ सामगरी से हम बना लेंगे तो सुरू करते ही हमारी बहुत ही healthy bars और यहाँ पर देख लीजी हमने पहले सुरुबात कर दी है pumpkin sits यह market में easily मिल जाते और यहाँ पर मैंने 2 चमच का ही measurement लेकर सारी समगरी को लिया है जो आपको जादा पसंद हो और आप जादा भी ले सकते हो या जो आपके पास available ना हो उसे skip भी कर सकते हो pumpkin sits सीख चुके हैं तो इसे हम निकाल लेंगे और वही कड़ाई में हम यहाँ पर 2 चमच मगच तरी के बीज ले लेंगे हम अलग-अलग इसके लिए सेख रहें ताकि किसी को कम समय लगता है सिखने के लिए और किसी को ज़्यादा समय लगता है तो इस तरह से एक-एक करके हम सारे nuts और seeds को सेख लेंगे ताकि इसमें एक अच्छा सा crunchी पन मिल जाता है ये सारे nuts और seeds के benefits तो हम सभी को पताई है जो diet follow करते हैं वो भी इसे ले सकते हैं हम ये बच्चों को भी टिफिन बॉक्स में दे सकते हैं यहाँ पर मैंने बादाम को इस तरह से लच्छे में कट करके लिया है और साथ में यहाँ पर अभी हमने अक्रोड भी ले लिया है अक्रोड को हमें थोड़ा सा ही सेकना होता है ज्यादा नहीं सेकना है अक्रोड के साथ ही मैंने यहाँ पर नारिल का बुरा ले लिया आप चाहिए तो नारिल क्या लच्छा भी ले सकते हो और यहाँ पर मैंने एक secret ingredients ले लिया एक कटोरी के जितना लाल पोहा आप यहाँ पर सफेद पोहा भी ले सकते हो या तो फिर oats भी ले सकते हो पोहा के साथ ही मैंने यहाँ पर सफेद वाले तिल ले लिये है तिल बहुत ही जली से पॉप अप हो जाते है मतलब कि सिख जाते है तो यहां पर तिल भी हमारे सिख चुके है और पोहा भी तो हम इसे हाथों से तोड़ रहे है तो यह पता चड़ रहा है कि आराम से तूट रहे है तो सिख कर थोड़े ठंडे हो जाए उसके बाद ही हमें इसका आगे की प्रोसेस करनी है सारी सामगरी जितनी हुई है उतना आदा हम यहाँ पर मीठा लेंगे मतलब कि सारी सामगरी मेरे पास तीन कटोरी हुई है तो एक कटोरी से कम मैंने गुड लिया है और वनफोर्ट कटोरी के जितना मैंने यहाँ पर सहेद लिया है जिसे हम मद भी कहते है आप चाहे तो पूरा गुड भी ले सकते हो अब यहाँ पर धीमी आज पर हमें गुड को पिगलाना है हमें यहाँ पर पानी नहीं लेना है हम इसमें पानी लेंगे तो इसकी सेल्फ लाइफ कम हो जाएगी तो गुड और सहेद अच्छे से पिगल रहा है उसी वक्त हमें आदा चमच देसी गी ले लेना है आप चाहे तो यहाँ पर बटर भी ले सकते हो और एक पिंच के जितना मैंने यहाँ पर हिमाला या पेंक सॉल्ट ले लिया है अब ये सारी सामगरी को दो तीन बबल्स आजाए उतना हमें घरम करना है आप देसी गुड के बतले में नॉर्मल गुड भी ले सकते हो अब ये सामगरी को हम इसमें एड करते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे दो से तीन मिन तक सारी सामगरी को गुड और सहेद के साथ मिक्स करना है पोहा तो हम सभी के गरों में होता है तो आप पोहा का आराम से इसमें इस्तमाल कर सकते हो आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा कॉन्फलेक्स का भी इस्तमेल कर सकते हो अब यहाँ पर यह सामगरी हमारी तयार है तो एक प्लेट के उपर मैंने थोड़ा सा गी से ग्रीस कर दिया इसके उपर हम यह सामगरी को फैला देंगे और देखकर ही लग रहा है न दोस्तों कि बहुत ही यम्मी ऐसे हमारे यह हेल्थी बार्स बन चुके है और सच में बहुत ही तेश्टी भी लगते है क्योंकि सारे नट्स को जो हमने सेख कर लिया है न उसकी वज़े से बहुत ही अच्छी सी इसमें कुस्बू भी आती है और एक क्रंच भी मिल जाता है और इसे हम इस तरह से स्पैचूला से सेप कर देंगे मतलब कि अच्छी सी फिनिशिंग कर देंगे और इसे दो गंटे के लिए साइड में रख देंगे उसके बाद हम इसके मांच चाहे पीसिस कट करेंगे पीसिस कट करते वक्त थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है क्योंकि हमने इसके अंदर जो बदाम के लच्छे लिए है जो सीर्स भी हमने अखे रखे न उसकी वज़े से थोड़ा सा फिनिशिंग मतलब कि एकदम परफेक्ट नहीं होगी तो हम उसे हाथों से फिनिशिंग कर देंगे तो आप इसके चाहे तो गोल-गोल लड़ो भी बना सकते हो तो तयारे हमारे ऐसे हेल्थी और टेश्टी बार्स जो प्रोटीन आरन और सारे विटामिसे बरपूरे तो देर कीस बात की आप भी ऐसे हेल्थी बार्स बनाईए आप भी खाईए और अपने घर पर सब भी को खिलाईए रेसिपी पसंद आई हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ सेर करना बिलकुल ना बुलेगा तो मैं पारूल जली से मिलूंगी और नई रेसिपी के साथ ठैंक्स पॉर वीडियो वाचिंग